हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपना चैनल technicalkaise में। दोस्तों आज का ये video बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक पे है, तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये video व्यूअर के कमेंट को ध्यान में रखते हुए ये पार्ट टू video बनाया जा रहा है, जो कि अगर आप मेरा पिछला video अगर नहीं देखे हैं कि laptop चलाना सीखें, laptop कैसे यूज करते हैं, laptop कैसे चलाना सीख सकते हैं, इस बारे में हमने video बनाया था और बहुत सारे लोगों ने इस video को पसंद किया है। अगर आप नहीं देखें तो यहाँ से video आपको मिल जाएगा, आप प्लीज़ जाके उस video को फुल वॉच कर लीजिए। दोस्तों इस video में हम बताएंगे कि जो काम आप अपने मोबाइल पे करते हैं उस काम को आप अपने laptop में कैसे करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सही सुन रहे हैं, जो काम आप अपने मोबाइल में करते हैं जैसे कि व्हाट्सएप चलाना, स्क्रीनशॉट लेना, wifi connect करना, ब्लूटूथ कर लेना और notepad क्या होता है, इस बारे में दोस्तों हम आपको इस video में बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम ना गंवाते हुए सीधा video पे आते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, हम आपको इस video में बताएंगे कि आपको notepad क्या होता है laptop में और notepad में क्या करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है, laptop में कीबोर्ड जहाँ पे होता है वहाँ पे आपको आना है और विंडो प्लस are वाले बटन को क्लिक करना है। फिर आपको notepad वहाँ पे लिखना है और इंटर क्लिक करना है। इंटर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह से इंटरफेस आता है। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे लिखना है Ram is a good boy, Ram is a good boy. तो दोस्तों अगर आपको मन होता है तो आप यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, A B C D E F G H I J K L, इस तरह से आप जो मन में आए आप गूगल से कोई भी स्टोरी सर्च करके कॉपी पेस्ट आप यहाँ भी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो notepad का यूज होता है कोई चीज़ को लिखने में, आप टाइपिंग के रूप में भी इसे यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आपने सीख लिया है कि notepad में कैसे लिखा जाता है और notepad कैसे ओपन किया जाता है। दोस्तों अब आएंगे नेक्स्ट तरफ कि नेक्स्ट, दोस्तों अब नेक्स्ट टॉपिक पे बात कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करेंगे screenshot कैसे लिया जाता है laptop में। जैसे कि आप अपने फ़ोन में screenshort लेते होंगे तो laptop में कैसे लिया जाता है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं इस laptop का स्क्रीन है। इसको आप स्क्रीनशॉट लेने के लिए कीबोर्ड में ही सबसे टॉप में बटन दिया हुआ है, उस पर आप एक क्लिक कीजिए तो आपका स्क्रीनशॉट हो चुका है। लेकिन इसको आप अगर देखना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना होगा, फिर से आपको विंडो प्लस आर क्लिक करना होगा, विन वर्ड ओपन करना होगा, उसमें आपको विन वर्ड लिखना होगा, फिर आपको ये इंटरफेस आ जाएगा। फिर आपको क्या करना है, कंट्रोल भी प्रेस करना है, फिर आपका ये ओपन जो आप स्क्रीनशॉट लिए हैं वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। इसको आप क्या कर सकते हैं, छोटा बड़ा भी कर सकते हैं और इसको आप इधर से उधर भी खिसका सकते हैं। उसके बाद आपको कंट्रोल प्लस एस क्लिक करना है, फिर आपको डेस्कटॉप पे सेव कर लेना है। चलिए डेस्कटॉप पे देख लेते हैं कि ये सेव हुआ है या नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, यही वो फाइल है जो कि अभी अभी आपने जो सेव किया था वो यही वाला फाइल था जो अभी सेव हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे चलिए ओपन कर लेते हैं इसको और स्क्रीनशॉट दिख जाएगा अगर हुआ होगा तो। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं ये स्क्रीनशॉट भी हो चुका है। तो चलिए स्क्रीनशॉट लेना भी अब सीख गए कि laptop में स्क्रीनशॉट कैसे लिया जाता है। दोस्तों अब बात करेंगे वाईफाई कैसे कनेक्ट कर सकते हैं आप अपने laptop में। दोस्तों अगर आपके पास विंडोज़ टेन होगा तो दोस्तों सिम सब सिंपल है कि आपको बॉटम में आना है और राइट साइड में देखिए कुछ इस तरह से डॉट मिल जाएगा जो कि स्टार लगा हुआ है। इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, आपको वाईफाई कनेक्ट करने से पहले आपको अपने मोबाइल में आपका डाटा और हॉटस्पॉट दोनों खुला होना चाहिए। आप पहले वो दोनों को ओपन कर लीजिए, फिर आपको यहाँ पे सर्च कीजिएगा, आपका जो वाईफाई होगा हॉटस्पॉट का नाम वो यहाँ पे दिख जाएगा। फिर आपको यहाँ पे क्लिक करना है और कनेक्ट पे क्लिक करके आपका वाईफाई यहाँ कनेक्ट हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे नेटवर्क आ गया है और यहाँ पर आपको जिस इंटरनेट का एक्सेस हुआ रहेगा उसका नाम भी आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि technicalkaise यूट्यूब लिखा हुआ है। हम अपने हॉटस्पॉट का ये नाम रखे हुए हैं, आप भी अपने अनुसार कोई भी नाम रख सकते हैं। तो वाईफाई कनेक्ट करना भी सीख गए। अब दोस्तों बात करेंगे कि आप अपने laptop में व्हाट्सएप कैसे यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप अपने laptop में भी व्हाट्सएप यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको टाइप करना होगा व्हाट्सएप वेब, टाइप कीजिए और उसके बाद सर्च कीजिए। फिर आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस आता है। उस इंटरफेस को आपको क्या करना होगा, आपके अपने laptop मोबाइल में आना है। फिर आपको थ्री डॉट में राइट साइड में टॉप में एक डॉट का बटन होता है, वहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो न्यू ग्रुप, न्यू ब्रॉडकास्ट और व्हाट्सएप वेब का एक ऑप्शन मिल जाएगा। फिर आपको ओपन हो जाएगा आपका मोबाइल का कैमरा। फिर आपको क्या करना है, मोबाइल के कैमरा को कुछ इस तरह से आपको उसके सामने रखना है। ये क्यूआर कोड आपका स्कैन हो जाएगा। फिर आपका लैपटॉप में आपका जो फ़ोन का व्हाट्सएप है वो दिखना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यही था, ये आपका व्हाट्सएप का पूरा का पूरा लिस्ट दिया हुआ है। तो दोस्तों आपको करना क्या है, जैसे ये ग्रुप है, अगर आप में आपको करना क्या है, अगर आपको किसी को मैसेज करना है तो जैसे देखिए यहाँ पे हमने हाई लिखा और यहाँ पे ये सेंड का ऑप्शन है, यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने मैसेज को क्लिक किया और मैसेज टाइप किया और ये मैसेज भी यहाँ पे चला गया। तो देखिए ये मैसेज हमने अभी अभी सेंड किया है हाई लिख के। तो कुछ इस तरह से आप अपने मोबाइल में, मोबाइल से आप अपने लैपटॉप में भी अपने व्हाट्सएप को एक्सेस कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको कोई भी डॉक्यूमेंट, गैलरी से कोई फ़ोटो, वीडियो, कैमरा, डॉक्यूमेंट और ये है कॉन्टैक्ट, इतने सारे आपके मोबाइल में भी अब फंक्शन होता है और यहाँ से भी आप सेंड कर सकते हैं, अपने लैपटॉप से अपने व्हाट्सएप को कनेक्ट भी कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, किसी से बात कर सकते हैं चैट के माध्यम से। तो दोस्तों यहाँ पे आपने सीख लिया है लैपटॉप में व्हाट्सएप यूज करना। तो दोस्तों अब तक हम आपको सिखा चुके हैं व्हाट्सएप कैसे यूज़ कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेना, वाईफाई एक्सेस करना, नोटपैड में यूज किया कैसे किया जाता है और उसका यूज क्या है। तो दोस्तों इतने सारे जो आप सीखे हैं उसको आप एक बार ज़रूर प्रैक्टिस कर लें। उम्मीद है दोस्तों ये video आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इस video को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबा लें ताकि आने वाले लेटेस्ट video की जानकारी आपको सबसे पहले मिल जाए। दोस्तों इस video में इतना ही, मिलते हैं नई टॉपिक नई उमंग के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।